हाई दोस्तों कैसे हैं आप हमारे यूटूब चैनल में आपको स्वागत है दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं उपास के लिए अर्वी के वड़े आए दिखाते हैं क्या क्या सामागरी है दोस्तों हमने आधा किलो अर्वी लिये हैं और ये हरी मिर्च है और एक इन चद्रक है ये एक छोटा चेमच अजवाईन है ये दो छोटा चेमच नमक है और ये तेल है वो है तो दोस्तों हम ऑबी को सीटी को करने करेंगे उसके बाद्यशका ऊतारेंगे है दोस्तों ने पानी रख दिये गरम होने लिए अब हम από इसमें अर्वी डालेंगे दस्क दख और किकले अब हम इसका धक्का लगा देते हैं अच्छे से दोस्तों हमने अर्वी को वाइल कर लिये हैं ये ठंड़ा भी कर लिये अब हम इसका छिलका उतारेंगे ये बहुत साफ्ट हो गया है उसके बाद छिलका उसका उतार के हम सारी सामागरी को अच्छे से मिक्स करेंगे ऐसे ही हम सारे अर्वी का छिलका उतार लेंगे दोस्तों हम अर्वी के छिलका उतार लिये हैं अब हम सारे सामागरी को एक बड़े बरतन में अच्छे से मिक्स करेंगे यह हरा धनिया है यह हम अधरक और मिर्ची का पेश्ट बना लिए है कूट के और यह दो छोटा चेमच अजवाईन है और यह दो छोटा चेमच नमक है अब हम सारे सामागरी को अच्छे से मिक्स करेंगे आपके हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं दोस्तों हम सारे सामागरी को अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं अब हम चल रहे हैं इसको तावे में फ्राई करने आपको चाहिए तो कड़ाई में भी फ्राई कर सकते हैं हम तवेपे करेंगे ताकि तेल कम खाए हेल्दी भी होगा दोस्तों हाथ में हम पानी लगाएं हम अच्छे से लोई बनाएं ऐसे ही हम छोटे-छोटे लोई बनाके अगर आपको चाहिए तो आप कड़ाई में भी फ्राई कर सकते हैं हमने तवा रख दिये गरम होने के लिए अब हम तवे पे तेल डालेंगे तवा गरम हो गया है अब हम इसी फ्राई करेंगे तवा अब हम इसके साथ से थोड़े थोड़े तेल डालेंगे अब हम इसको थोड़े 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 पंचिल नारेंगे अब हम दूसरे साथ थोड़े तेल डालेंगे दोस्तों ऐसे ही हम दोनों तरब पलट पलट के पका लेंगे अच्छे से इसमें ज़्यादा तेल भी नहीं लगता है बहुत हेल्दी नास्ता बन गया उपास का अब हम इसको एक पलेट में उतारेंगे अब हम बाकी का ऐसे फ्राइ कर लेते हैं दोस्तों अरवी का ओड़ा बनके रेडी है अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर हमारे चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू